मने एक पपी चाहिए पपी? मतलब कुट्य का छोटा बच्चा? इशान खटर और जानवी कपूर की most अवेटेट फिल्म धड़क का पहला गाना जिलीज कर दिया गया है गाने के बोल है धड़क दिर्माता करन जोहर की बातों से तो यही लगा था कि मराठी फिल्म सैराट जिस पर धड़क बंड रही है उसका हिट गाना धिंगाच रिलीज किया जाएगा तब किया जाएगा फिलहाल हम बात करते हैं धड़क की गाने में अजय गोगा वाले और श्रियक बुशाल ने अपनी आवाज की है गाने को कंपोस्ट किया है अजय अतुल में फिल्म कॉलेज में पढ़ने वाले एक लड़के और लड़की की प्यार में पढ़ने की है और यह इश्क उनकी जिन्गी कैसे बदल देता है इस गाने में आपको उसी की जलक दिखेगी गाने की शुरुवात होती है पप्पी से पप्पी वही जो इशान खटर जानमी से मांग रहे हैं उसके पूरे गाने में जिस क्यूट अंदास्वन का रोमैंस दिखाया गया है उससे तो किसी को भी प्यार हो जाएगा गाने में रोमांस और इमोशन का बहतरीन कॉम्मिनेशन है इशान खटर के लिए जो बोल लिखे गए हैं वो काफि रोमैंटिक है जो उनकी गर्फरिंड के पीछे की दिवानगी को दिखाते हैं तो वहीं जानवी के लिए जो लाइन लिखी गई है वो काफि एमोशनल है कुलमिलाकर गाने के बोल दिल से दिल के टार जोडने वाले हैं वही गाने को राजस्थान के खुपसूरत लोकेशन पर फिल्माया गया है गाने के एक-एक सीन इतने प्यारे हैं कि आपको उनसे प्यार हो जायेगा गाने के composition में भी music का एक जबरदस fusion है जो आपको बार-बार इस गाने को सुनने के लिए मजबूर करेगा गाने को release हुए सिर्फ कुछी घंटे हुए है लेकिन इन कुछ घंटों में ही गाने को million views मिल चुके है social media पे भी ये गाना top trend में है तो मैं तो चली इस गाने को loop mode में सुनिए आप भी सुनिए अच्छा लगेगा आपको तब तक के लिए बाई बाई